वापस जा रहे मजदूरों के साथ हुए दर्दनाक हादसे के बाद Kanpur प्रशासन मुस्तैद हो गया है। श्रमिक ट्रेन चलने के साथ ही मजदूरों को बसों द्वारा उनके निवास स्थान रवाना करने का काम भी किया जा रहा है। इसी कड़ी में Kanpur के हमारे संवाददाता ने झकरकटी बस अड्डे का जायजा लिया।
ये Kanpur बिल्हौर तहसील।
यहाँ पर आए हैं तो क्या सारी व्यवस्थाएं आपको मिली है कि कुछ दिक्कत हुई?
यहाँ हमको व्यवस्था सब अच्छी मिली है, खाना पानी भी हमको भी मिला है।
खाना पानी
हम वही 11 11:30 बजे के करीबन आए थे।
कितने?
खाना अभी थोड़ी देर पहले मिला हमको।
आपकी रवानगी यहाँ पे कितनी देर बाद होनी है?
अभी कहें ना कि अभी आधा पौन घंटे बाद हम लोगों को भेज दिया जाएगा। अभी क्योंकि डॉक्टर आए हुए तभी हमारा चेकअप हो चुका है।
उसके बाद भेजा जाएगा।
हाँ, चेकअप हो गया है। अब भेजने के लिए अभी खाना मिला, बोले खाना खा लो उसके बाद भेज देंगे।
लॉकडाउन के कारण मजदूर जो हैं अपने घरों को वापसी कर रहे हैं। भारी संख्या में मजदूर अपने घरों का रुख कर रहे हैं। ऐसे में आपको दिखा दें कि Auraiya में जो हादसा हुआ है उसके बाद Kanpur का जिला प्रशासन चौकन्ना हो गया है। इस वक्त हम खड़े हैं झकरकटी बस अड्डे पर, जहां पर आपको दिखा दें कि काफी संख्या में मजदूर हैं जो यहां पर आ चुके हैं। यात्री जो हैं वो आ चुके हैं, उनकी बसें भी यहां पर खड़ी हैं। बस कुछ ही देर बाद जो ये यात्री हैं वो इन बसों पर सवार होंगे और अपने क्षेत्रों में जाने के लिए ये इन बसों को रवाना कर दिया जाएगा। इस दौरान आपको ये भी बता दें कि जो जिला प्रशासन है उन्होंने यात्रियों के खाने और पीने की उचित व्यवस्था कर रखी हुई है और यहाँ पर सभी का कहना है कि जो व्यवस्थाएं हैं वो बहुत अच्छी कर दी गई हैं और बस अब उनको अपने घर जाना है। इस दौरान आप देख सकते हैं कि पीछे कितनी संख्या में बसें हैं जो पूरी तरीके से तैयार हैं। जो प्रशासन है वो भी लगातार यात्रियों का चेकअप कराकर इन बसों पर सवार कर रहा है उन्हें, और बस जिस तरीके से समय आता जा रहा है सवारी इस पर सवार होकर अपने घरों का रुख कर रहे हैं। और लगातार यहाँ पर जो मजदूर हैं या जो यात्री हैं वो आ रहे हैं और अपने घरों के लिए जा रहे हैं। आपको ये भी बता दें कि जिला प्रशासन इस घटना के बाद से काफी मुस्तैद हो गया है। Kanpur से कैमरा पर्सन अमित गुप्ता के साथ सारिका गुप्ता, KNewsIndia.